कोरोना का खतरा बढ़ा, चवालीस हजार से ज्यादा नए केस दर्ज। भारत ने दी चीन को चेतावनी, भारत के मामलों में दखल ना दे चीन। भारत का एक और मेडल पक्का, बॉक्सिंग में लवलीना की शानदार जीत। लगातार बढ़ रहा यमुना का जलस्तर, अगले 24 घंटे काफी ज्यादा अहम, लोगों से सतर्क रहने की की अपील। असम मिजोरम के बीच और बाढ़ विवाद पर रणदीप सुरजेवाला ने दिया बड़ा बयान। नमस्कार, स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं Prime Tv और मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूं देश और दुनिया की तमाम खास खबरें। भारत की मुक्केबाज लवलीन बोरगोहेन ने टोक्यो ओलंपिक में भारत का दूसरा मेडल पक्का कर दिया है। उन्होंने उनहत्तर किलोग्राम भाव वर्ग में चीनी ताइपे को हराकर उन्होंने सेमीफाइनल में जगह बनाई। इसके साथ ही उन्होंने कांस्य पदक पक्का कर लिया है। लवलीना को अपना मुकाबला जीतने को जीतने की काफी ज्यादा खुशी है। ओलंपिक में मेडल हासिल करने वाली वो तीसरी भारतीय मुक्केबाज बन चुकी हैं। तो भारत का एक और मेडल, मेडल ओलंपिक में पक्का हो गया है। इसके पहले सिल्वर मेडल से चानू ने जीता था, उसके बाद अब उनहत्तर किलोग्राम भाग वर्ग में चीनी ताइपे को हराकर उन्होंने सेमीफाइनल में जगह बना ली है। बोरगोहेन ने टोक्यो ओलंपिक में भारत का दूसरा मेडल पक्का किया। चीन और पाकिस्तान के विदेश मंत्रियों की हाल ही की बैठक हुई। बैठक के बाद जारी संयुक्त बयान में जिस तरह से कश्मीर का जिक्र किया गया वो भारत को पूरी तरह से नागवार गुजरा है। इसी पर भारत ने दोनों देशों को सख्त चेतावनी दी है कि वो भारत के अंदरूनी मामलों में दखलंदाजी करना बंद करें। गैरकानूनी तरीके से कब्जा किए भारतीय जमीन पर चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे यानी कि सीपीईसी का निर्माण भी बंद करें।
तो भारत ने एक बार फिर चीन को चेतावनी जारी कर दी है। साफ तौर पर प्रधानमंत्री narendra modi ने कह दिया कि चीन की दखल अंदाजी भारत के मामलों पर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अंदरूनी मामलों में अगर दखल अंदाजी बंद नहीं कर, करेगा चीन तो गैर कानूनी तरीके से कब्जा किए गए भारतीय जमीन पर चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे का निर्माण भी साथ ही साथ बंद करने की चेतावनी दे दी गई है। उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में भी जोरदार बारिश हो रही है। इन जगहों से पानी मैदानी इलाकों में पहुंच रहा है। फिलहाल यमुना नदी में भी पानी के स्तर में बढ़ोतरी हो रही है। अभी यमुना का जलस्तर खतरे के निशान से थोड़ा नीचे है, मगर अगले 24 घंटे में खतरे के निशान तक पहुंचने की आशंका जताई गई है। शहरी विकास मंत्री सत्येंद्र जैन ने बताया कि ये इस गंभीर निर्भर है कि हथनी कुंड में से कितना पानी छोड़ा जाता है। पहाड़ों में लगातार बारिश हो रही है जिससे पानी बढ़ रहा है। तो 24 घंटे लगातार मानसून होने की चेतावनी जारी कर दी गई है, जिसके चलते सतर्क रहने को भी कहा गया है। लगातार मानसून और जलस्तर बढ़ने का ये एक खतरा बना देता है, जिसको लेकर अलर्ट जारी किया गया है 24 घंटे का। बता दें कि और साथ ही साथ शहरी विकास मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा है कि इस पर निर्भर है कि हथनी कुंड से कितना पानी और छोड़ा जाता है, जिससे बाढ़ की संभावना कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है। देश में कोरोना की तीसरी लहर आने का खतरा अभी भी बना हुआ है। पिछले लगातार तीन दिनों से तिरालीस हजार से ज्यादा कोरोना केस सामने आए। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में चौवालीस हजार दो सौ तीस नए कोरोना केस आए हैं और 555 संक्रमितों की जान चली गई। केरल से सबसे ज्यादा बाईस हजार चौसठ नए मामले सामने आए। हालांकि देश भर में पिछले 24 घंटे में बयालीस हजार तीन सौ साठ लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं। फिलहाल देश में कोरोना के एक्टिव केस की संख्या 4 लाख से ज्यादा है। कुल 4,05,155 लोग अभी भी कोरोना वायरस से संक्रमित हैं, जिनका इलाज चल रहा है। तो कोरोना को लेकर एक बार फिर चिंताएं बढ़ा, बढ़ गई हैं। चौवालीस हजार से ज्यादा नए केस आए हैं, जो तीसरी लहर की आशंका फिर और खतरा जाहिर कर रही है। एक तरह से कम हो रहे थे केस, लेकिन एक बार फिर केसेस में बढ़ोतरी आने लग गई है, केसेस सामने आने लग गए हैं। असम और मिजोरम के बीच सीमा संबंधी विवाद बढ़ता ही जा रहा है। इसी क्रम में महासचिव मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने असम सरकार द्वारा राज्य के लोगों को मिजोरम की यात्रा से बचने की अपील की है। इसी के साथ उन्होंने ट्वीट में कहा कि देश के इतिहास में सबसे शर्मसार करने वाला दिन है जब देशवासी एक प्रांत से दूसरे प्रांत में ना जाए तो क्या मुख्यमंत्री और गृह मंत्री को अपने पद पर बने रहने का अधिकार है। इसी के साथ उन्होंने पीएम narendra modi पर जमकर निशाना भी साधा।
जम्मू कश्मीर के सांबा जिले में तीन अलग अलग स्थानों पर संदिग्ध पाकिस्तानी ड्रोन दिखाई दिए। ड्रोन को लेकर अधिकारियों ने बताया कि ये ड्रोन रात में करीब साढ़े आठ बजे बारी ब्राह्मण जिलाधे और गगवाल इलाकों में एक ही समय पर देखा गया। ये ड्रोन ऐसे समय देखे गए हैं जब करीब एक हफ्ते पहले पुलिस ने यहां पास के सीमावर्ती कंचक इलाके में पांच किलोग्राम आईईडी सामग्री ले जा रहे एक पाकिस्तानी ड्रोन को मार गिराया था। अधिकारियों ने कहा कि बीएसएफ के जवानों ने पाकिस्तान की ओर लौट रहे एक ड्रोन पर चिलाधा में कुछ गोलियां चलाई। अधिकारियों ने कहा कि अन्य दो ड्रोन बारी ब्राह्मणा और गगवाल में जम्मू पठानकोट राजमार्ग पर संवेदनशील सुरक्षा प्रतिष्ठानों पर घूमते हुए आसमान से गायब हो गए। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को चिट्ठी लिखी है। चिट्ठी में लिखकर राहुल ने उनसे किसानों द्वारा लिए गए आपातकालीन फसल ऋणों को भुगतान के लिए दी गई मोहलत को 31 दिसंबर 2021 तक बढ़ाने का आग्रह किया है। राहुल गांधी ने ऐसे ऋणों पर भी दंडात्मक ब्याज से छूट की मांग की है। उन्होंने कहा है कि कोरोना वायरस महामारी के कारण समूचे देश के किसान गंभीर आर्थिक परेशानी का सामना कर रहे हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष ने कहा कि केरल में उनके निर्वाचन क्षेत्र वायनाड में बड़ी संख्या में छोटे और हाशिए पर पड़े किसान रहते हैं, जिसके चलते उन्हें इस ओर ध्यान देना चाहिए और 31 दिसंबर तक की ऋण वापसी की जो तारीख है उसको बढ़ाने की निर्मला सीतारमण से राहुल गांधी ने मांग की है। कोरोना की तीसरी लहर को अलर्ट जारी कर दिया गया है लेकर इसी बीच सीडीएससीओ विशेषज्ञ समिति ने कोविड 19 टीकों, कोवैक्सीन और कोविशील्ड के मिश्रित खुराकों पर अध्ययन के लिए मंजूरी की मांग की है। कोविशील्ड और कोवैक्सीन के अध्ययन प्रोटोकॉल के आवेदन को सीएमसी वेल्लोर की ओर से प्रस्तावित किया गया है। दूसरी तरफ सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को 2 से 17 साल के बच्चों पर कोवैक्स टीके के दूसरे और तीसरे चरण के प्रशिक्षण के लिए कुछ शर्तों के साथ अनुमति देने की सिफारिश की है और प्रशिक्षण में 10 जगहों पर 920 बच्चे शामिल होंगे, जिनमें 12 से 17 और 2 से 11 आयु वर्ग के प्रत्येक वर्ग में 460 बच्चों को शामिल किया जाएगा। देश की राजधानी दिल्ली के लिए मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की ओर से कहा गया है कि आज भी दिल्ली में बारिश होने की संभावना है। दिल्ली में बारिश से सड़कों पर भारी ट्रैफिक जाम, वाहन दुर्घटनाओं की संभावना बढ़ जाती है और निचले इलाकों में पानी जमा हो जाता है। भारी बारिश, लैंडस्लाइड और बाढ़ से जगह-जगह भारी नुकसान हो रहा है। मौसम विभाग ने आगे कहा कि दिल्ली एनसीआर में अधिकतम तापमान 27.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो कि सामान्य से 7 डिग्री कम था। सफदरगंज वेधशाला में न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो कि सामान्य से 3 डिग्री कम था।
उत्तर प्रदेश की खास खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। जल्द हाजिर होंगे, देखते रहिए Prime Tv.